आज की डेट में नाभि खिसकने की समस्या आम होती जा रही है और अगर किसी इंसान की नाभि खिसकी हो, नेवल डिस्टर्ब हो, तो उसे कोई भी किसी भी तरह का इलाज दे दिया जाए उसे लाभ नहीं होता। ये ध्यान रखिएगा, अगर आपको क्रॉनिक इंडाइजेशन है तो आपकी नाभि खिसकी हुई है, ये मान लीजिएगा। अगर आपको हर वक्त यहाँ पर दर्द बना रहता है, यहाँ पर हमेशा एक्यूमुलेशन रहता है, एब्डोमेन फूला रहता है, तो नाभि डिस्टर्ब हो सकती है। इवन शाटिका पेन में हमने बहुत बार देखा है कि नाभि खिसके होने की वजह से शाटिका पेन होता है और उसका दर्द जाता ही नहीं, और आप सिर्फ नाभि सेट कर देंगे तो वहाँ शाटिका पेन तक ठीक हो जाएगा। तो आप कैसे सेट कर सकते हैं नाभि, उसका आपको इलाज बताया जाएगा इस सीडी के माध्यम से। लेकिन उससे पहले आपको जानना है, जांचना है कि आपकी नाभि सही प्लेस्ड है कि नहीं, आपके परिवार के सदस्यों की नाभि सही प्लेस्ड है कि नहीं। तो कैसे नापेंगे कि नाभि सही जगह है, उसका तरीका आपको बताते हैं। बहुत ही आसान, सहज और सरल। आपको कोई भी एक पेन, पेंसिल या स्केल लेना है, उससे जिस भी क्लाइंट की नाभि नापने जा रहे हैं उसकी मिडिल फिंगर, देखें ये जो मिडिल फिंगर है इसको आपने नापना है एकदम जड़ से उसके टॉप तक। इस तरह से नापा तो जो भी उसमें साइज आया है सेम आपको मेजर करनी है दूसरे हाथ की मिडिल फिंगर। तो इसमें देखेंगे तो ये डिफरेंस आ रहा है तकरीबन इतना। देखें अब दोबारा मैं नाप रहा हूं, ये यहां पर इसे हमने होल्ड कर लिया। अब दोबारा से राइट मिडिल फिंगर नापेंगे तो देखिए ये right middle finger left middle finger से लंबी है। तो इतना जो डिफरेंस आ रहा है ये बता रहा है कि नाभि खिसकी हुई है। कैसे उपचार करेंगे? देखिए भले राइट मिडिल फिंगर बड़ी आए, भले लेफ्ट मिडिल फिंगर बड़ी आए, Treatment इसका एक ही होगा। उसके लिए आपको लेफ्ट हैंड में एकदम सेंटर, देखिए दो उंगलियां इधर, दो उंगलियां इधर, एकदम सेंटर में ये इस जगह पर मशीन से पॉइंट को एक्टिवेट करना होगा। तीन से पांच मिनट मशीन से इसको एक्टिवेट करेंगे। एक्टिवेट करने के बाद राइट हैंड के थंब को, ये जो ऊपर वाला जोड़ है, इस पूरे के पूरे जोड़ को एक्टिवेट करेंगे तीन से पाँच मिनट। देखिए फ्रंट साइड इस तरह से एक्टिवेट करना है और फिर back side of the thumb इस तरह से एक्टिवेट करना है। तीन से पाँच मिनट एक्टिवेट करेंगे। एक्टिवेट करने के बाद जब आप दोबारा नापेंगे तो अब देखें जो साइज है फिंगर का वो नॉर्मल आ गया। तो ये आप अपने आप पर भी ट्राई करेंगे या पेशेंट जिसको भी आप देख रहे हैं या फैमिली मेम्बर उस पर भी, तो इमीडिएटली अगर आपने सही पॉइंट चूज़ किया है तो फिंगर्स का साइज नॉर्मल आ जाएगा, यानी नाभि अपनी जगह पर आ चुकी है। अब ये नाभि अपनी जगह ही रहे उसके लिए कहाँ मैग्नेट लगाएंगे उसे बहुत ज़रूरी समझना है, क्योंकि बहुत से पेशेंट बताते हैं कि नाभि सेट करवाई, सेट हो गई, लेकिन फिर उतर जाती है। तो कहीं से आने के बाद जाते हैं, नाभि सेट कराते हैं, फिर उतर जाती है। देखिए सेंटर में एक वाइट मैग्नेट लगाया जाएगा, इसके चारों तरफ चार पीले मैग्नेट लगाए जाएंगे। देखिए टेप पर लगाने वक्त सेंटर वाला मैग्नेट वाइट और साइड्स पे येलो, इस तरह से पांच मैग्नेट। इसे सिडेशन चक्रा के नाम से जाना जाता है। और अब देखिए लेफ्ट हैंड पे फिर दोबारा हम बता रहे हैं, दो उंगलियां इस तरफ, दो उंगलियां इस तरफ, एकदम सेंटर में ये जो बिंदु है यहां पर आपका सेंटर आना चाहिए, यानी इस तरह से इसे आपको लगाना है। जब आप मैग्नेट अप्लाई करेंगे तो सेंटर में येलो मैग्नेट दिखेगा और साइड में चार वाइट मैग्नेट दिखेंगे। ये Treatment हमेशा लेफ्ट हैंड पर आपको करना है। इसके साथ ही साथ चार बिंदु का उपचार और बता रहे हैं, उससे आपकी नाभि बिल्कुल सेट रहेगी। अगर किसी को नेवल हर्निया है तो वो भी ठीक हो जाएगा। अब देखें वो चार मैग्नेट कैसे आपको बनाने हैं, कैसे लगाने हैं। तो आपको दो टेप की ज़रूरत रहेगी, एक मैग्नेट येलो, एक मैग्नेट वाइट, इस तरह लगा लेंगे। दूसरे में भी एक मैग्नेट वाइट, एक मैग्नेट येलो, इस तरह लगा लेंगे। थोड़े से ज़्यादा गैप पर, ये थोड़े से कम गैप पर। ये इलाज आपको करना है राइट थंब पर। तो आपको लेना पड़ेगा क्लाइंट का राइट थंब। देखें इसमें ये आपने मैग्नेट लगाए एकदम सेंटर में, एकदम सेंटर खाली है, उसके इधर वाइट मैग्नेट दिख रहा है, इधर येलो मैग्नेट दिख रहा है। और बैक साइड ऑफ थंब पर जब आएंगे तो आपको ये ध्यान रखना है कि इस तरफ येलो मैग्नेट आएगा कॉर्नर में और यहाँ पे वाइट आएगा। ये एग्जैक्ट कॉर्नर में रहेगा, ये मिडिल के साथ रहेगा, एकदम कॉर्नर में नहीं जाएगा। ये एग्जैक्ट कॉर्नर में रहेगा, ये मिडिल के एकदम साथ रहेगा, ये येलो, ये वाइट। इस तरह से चार मैग्नेट आपको राइट थंब पर फ्रंट एंड बैक मिलाकर लगाने हैं। और जैसे कि आपको बताया है लेफ्ट हैंड पर इस तरह से लगाने हैं।
तो ये दो Treatment करने मात्र से नाभि का खिसकना बंद हो जाएगा, नाभि एकदम सेंटर में आ जाएगी और अगर नेवल हर्निया है तो वो भी ठीक हो जाएगा। तो ये इलाज आप नाभि को सेट करने के लिए करें और ईश्वर की कृपा से आपकी नाभि सेट रहेगी। जिसका भी आप इलाज करेंगे उसकी नाभि अपनी सही जगह पे आ जाएगी। तो इस इलाज को करें और इसका फीडबैक हमें ज़रूर दें। धन्यवाद।